अब कभी नहीं छूटेंगे आपके फेवरेट टीवी शोज ZEE5 के साथ बिल्कुल free.
क्या जरूरत थी तुम लोगों को इस लड़की के आगे घुटने टेकने की, और वो भी ऐसी लड़की जिसने पूरे समाज के सामने हमें बेइज्जत किया। हमारे सारांश के मरने का रत्ती पर भी दुख नहीं है इसको। उसकी 13वीं के दिन ससुराल छोड़ के चली गई ये लड़की। और खाली वो ही नहीं, कोर्ट में वो वसुंधरा राठौड़ जब हमारी सबकी फजीहत करती रही, मुंह नहीं खोला इस लड़की ने, एक शब्द नहीं बोला इसने। और तू ये चाहता है कि हम ऐसी लड़की को माफ कर दे? क्या चाहता है तू ही?
ताई जी थोड़ा कड़वा बोलती हैं, पर उनकी बात करने का तरीका ही यही है। मुझे इस बारे में कुछ नहीं कहना, मुझे बस ये कहना है कि नंदिश की कस्टडी हमें मिल गई है। अब उसे कैसे पालना है ये हम देख लेंगे। इस काम के लिए हमें Maitree की कोई जरूरत नहीं है। आशीष ये
हाँ,
क्या हम अकेले में बात कर सकते हैं?
अगर Maitree मुझे चीट ना करती तो आशीष तिवारी के घर पे फिर से मातम मन रहा होता। उसी Maitree की वजह से आज नंदू अपने बच्चे से दूर है। वहां आशीष तिवारी के घर पे खुशियां मन रही है और यहाँ मेरी बेटी बेहोश है।
झूठ बोलूं तो झिंगुर बन जाओ। जीजी, वैसे भी आप आशीषवा के लड़के से नफरत करती हैं, उस मुसीबत को वहीं रहने दीजिए, इसी बहाने आप हमारे सर से बला टले।
वो बच्चा ही है जो नंदिनी और तिवारी family के बीच का रिश्ता है।
जब नंदिनी को होश आ जाएगा ना, तो वो बच्चा इसके वापस उस घर जाने का रीजन बनेगा, क्योंकि वो वहां पे है।
I promise Nandu, तुम्हारी बेस्ट फ्रेंड ने जो धोखा दिया है ना, उसका बदला मैं लूंगी। मेरी हिट लिस्ट पे आशीष टॉप पे था, लेकिन Maitree ने खुद को प्रमोट करके टॉप पे कर दिया है। अब देखो मैं इसका क्या हाल करती हूँ।
तुम प्लीज अपने घर जाओ, प्लीज। जज आके यहाँ पर ये नहीं देखने वाले कि तुम बच्चे के साथ हो या नहीं। मैं हूँ यहाँ, अगर ऐसा कुछ भी होगा तो मैं संभाल लूंगा। तुम अपने घर जाओ, मुझे मेरा बच्चा दो।
आशीष, तुम्हें क्या लग रहा है मैं यहाँ कोर्ट के ऑर्डर्स की वजह से हूँ? क्योंकि कोर्ट ने ये कहा है कि मुझे नंदिश का ख्याल रखना है? नहीं, मैं यहाँ सिर्फ और सिर्फ नंदिश की वजह से हूँ, क्योंकि मैं जानती हूँ इसे फिलहाल मेरी ज़रूरत है। और मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि तुम्हारी ताई जी से ज़्यादा मेरे यहाँ होने से तुम्हें प्रॉब्लम हो रही है? इसीलिए ना, जब भी तुम मेरा चेहरा देखोगे तुम्हें उस धोखे की याद आएगी जो तुमने मुझे दिया है।
तुम्हें जो सोचना है सोचो, पर अपने घर जाके सोचो। मुझे मेरा बच्चा दो और जाओ यहाँ से।
आशीष,
मुझे नंदिश दो।
मुझे नंदिनी
आशीष!
ZEE5 app download करें और देखें सारे episodes बिल्कुल free.